Welcome back to our channel biology with medico. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आपका जो अभी लास्ट का एक डेढ़ महीना है उसमें आपको पढ़ाई कैसे करनी है गाइस। सो अगर आपको पत, जो ऐसे थंबनेल जो मैंने बनाया है उसके ऊपर आपको समझ गया होगा कि आप दो महीने में भी पढ़ाई कर सकते हो। अभी यूट्यूब पे बहुत सारे लोग वीडियो डालेंगे कैसे करना है, क्या करना है, टाइम मैनेजमेंट वाला। सो मैं आपको एक बता दूं गाइस, कौन सा बुक इस्तेमाल करना है ये वाले भी वीडियो आपको दिखेंगे। लास्ट वीक मंथ में क्या यूज़ करें, कौन से पेपर सॉल्व करें। सो अगर आप किसी क्लासेस जा रहे हो, मतलब एलन जा रहे हो, आकाश जा रहे हो, या फिर कोई और भी आपका प्राइवेट क्लास जो ऑनलाइन चल रहा है फ़िलहाल, या फिर आप अनअकैडमी भी फॉलो कर रहे हो तो उसको फॉलो करते रहिए गाइस। बस उनका जो शेड्यूल है वो अपने शेड्यूल के साथ मैच होना चाहिए, ऐसा करिए। और ख़ुद के लिए कम से कम आपको दस घंटा सेल्फ स्टडी करना पड़ेगा गाइस। बोलने में काफ़ी हार्ड जाएगा दस घंटा, सुनने में भी हार्ड जाएगा, पर होता है गाइस, दस घंटा पढ़ाई हो जाता है। अगर आपको आपके ड्रीम मेडिकल कॉलेज में एडमिशन मिलना चाहिए तो आपको दस घंटा पढ़ाई करना पड़ेगा। अभी आप सोचोगे क्या पढ़ूँ, लास्ट मंथ है, कितना पढ़ के होगा, अगर आप मैंने अभी कुछ भी शुरू नहीं किया है तो अभी मैं आगे पढ़ूँगा क्या। सो गाइस आपको बस इतना फोकस रहना है कि अगले में ये जो एक डेढ़ महीने का जो एग्ज़ाम का फेज़ बाकी है आपका, उसमें आपको सिर्फ एन सी ई आर टी पे फोकस करना है और प्रीवियस ईयर के जो एम सी क्यू है उसके ऊपर आपको फोकस करना होगा। आप अगर ऐसे सोच रहे हो कि अभी ये पिछले डेढ़ महीने में मैं बहुत सारे एम सी क्यू सॉल्व कर लूँगा या बड़े-बड़े जो बुक्स है, एम टी जी फिंगरप्रिंट्स है, ट्रूमैन्स बायोलॉजी है, तो आपको इस बुक को अभी हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है गाइस। आपसे अभी हाथ लगाओगे तो और टेंशन बढ़ेगा, स्ट्रेस बढ़ेगा और फिर आपको लगेगा आप डीमोटिवेट हो जाओगे गाइस, इससे आप डीमोटिवेट हो जाओगे और फिर आपको लगेगा कि नहीं यार अभी मेरे से नीट क्रैक नहीं होगा। सो, मैं आपको इतना ही बोलूँगा guys, just be focused with your N C E R T और उस पर ही ध्यान दो, बस एन सी ई आर टी पे ध्यान दो, आपका मैक्सिमम पढ़ाई उससे हो जाएगा। आपको बस N C E R T line to line, पूरा line to line, cut to cut बाहर होना चाहिए। मैं तो बोलूँगा एग्ज़ाम के पहले आपका एन सी ई आर टी कम से कम आप दस बार रट्टा मार लो, रट्टा मार लो गाइज, रट्टा मार लो ये M C, N C E R T का बुक, इससे ही आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाएगा। मैं तो बोलता हूँ आपको ड्रीम मेडिकल कॉलेज भी मिल जाएगा गाइज। बस दस घंटा आप दिन में पढ़ लो, उसमें से चार से पाँच घंटा बायोलॉजी का एम सी क्यू प्रैक्टिस के साथ साथ एन सी ई आर टी पढ़ लीजिए। और बायोलॉजी का एम सी क्यू प्रैक्टिस भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके पास जो भी क्लासेस का पेपर आता है, एलन का आ रहा है, आकाश का आ रहा है, वो सॉल्व करते रहिए। और बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट के पेपर आते हैं, अच्छे भी होते हैं, उसको सॉल्व करिए, खुद का स्कोर देखिए। या ऐसे मत करिए कि अभी मेरा ये क्वेश्चन गलत हो गया है यार, कॉन्फिडेंस लो नहीं होना चाहिए गाइस। पूरे नब्बे क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, उसमें से देखिए कितने क्वेश्चंस गलत आ रहे हैं। और अगर आपका स्कोर अभी भी, अभी अगर आपका स्कोर टू फिफ्टी क्रॉस हो रहा है तो आप हंड्रेड परसेंट नीट क्रैक कर सकते हो गाइस। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आपको अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस खोना नहीं है और उसको बढ़ाना भी नहीं है कि अभी मेरा इतना स्कोर आ रहा है मैं 350 ले लूँगा गाइस, इतना आसान भी नहीं है गाइस। बस आपको मेहनत करनी होगी और जैसे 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 ये नीट का डेट और पास आएगा आपको टेंशन बढ़ते जाएगा। पर बस ये याद रखो, एन सी ई आर टी के सिवा कोई भी बुक का हाथ मत लगाना। एन सी ई आर टी पूरे 10 बार पढ़ लीजिए, एल एन आकाश के मॉक पेपर, जो भी आपके क्लासेस के मॉक पेपर से सॉल्व करते रहिए, आपका नीट पक्का क्रैक हो, क्रैक हो जाएगा गाइस, पक्का क्रैक हो जाएगा। So all the best for your studies guys, और be focused on your NEET 2021 exams. So अगले वीडियो में मैं आपको शायद टाइम मैनेजमेंट दे दूंगा कि कौन से आवर में मतलब कभी पढ़ाई करना चाहिए आपके लिए, और अगर आप नाइट में स्टडी करते हो तो क्या फेज़ होगा, और अगर डे में स्टडी करते हो तो उसके बारे में क्या होगा। तो मैं आपको टाइम टेबल बना के अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगा गाइज। बस इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और बहुत सारे लोगों को शेयर कर दीजिए। और अगले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिए इस चैनल को, और नोटिफिकेशन का बेल आइकॉन का जो बटन है वो दबाना ना भूले गाइस। और अगर आपको आगे कोई क्वेरीज आ रही है या फिर कोई डाउट्स आ रहे हैं एग्ज़ाम से रिलेटेड, बायोलॉजी से रिलेटेड या पूरा नीट से रिलेटेड, तो आप अपना Telegram channel है उसको ज्वाइन कर लो, उसका नाम है Biology With Medico guys, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ गाइस आपको। So thank you guys.